दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि भारत कुछ समय से अपने हथियारों को एक्सपोर्ट करने के लिए लगातार प्रयास कर रहा है और कुछ मामलों में भारत का ये जो प्रयास है, ये सफल भी हुआ है। भारत के द्वारा पिछले कुछ सालों में अपने कई तरीके के हथियारों को एक्सपोर्ट किया जा चुका है, लेकिन जो सबसे अधिक प्रयास है वो असल में Tejas एयरक्राफ्टों को लेकर किया जा रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक भारत के द्वारा अपने Tejas मार्क वन ए एयरक्राफ्टों को कई सारे देशों के सामने ऑफ़र के तहत रखा गया है और इन देशों के द्वारा Tejas एयरक्राफ्टों को लेकर अच्छा खासा इंटरेस्ट दिखाया जा रहा है। पर दोस्तों, इस तरीके के इंटरेस्ट के खबर आने के बावजूद भी अब खबरों में दावा किया जा रहा है कि भारत के Tejas एयरक्राफ्टों को एक्सपोर्ट करने को लेकर जो प्रयास है, उसमें भारत को दो बड़ा झटका लगा, जिनमें से एक झटका बोत्सवाना के तरफ़ से लगा तो दूसरा झटका नाइजीरिया के तरफ़ से लगा। बेसिकली रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि इन दोनों देशों के तरफ़ से ही भारत से Tejas एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर बातचीत किया जा रहा था और भारत के द्वारा भी अपने Tejas मार्क वन ए एयरक्राफ्टों का ऑफ़र इन दोनों देशों के सामने रखा गया था, लेकिन अब इन दोनों देशों के तरफ़ से ही अन्य ऑल्टरनेटिवों की तरफ़ देखा जा रहा है मतलब भारत के Tejas एयरक्राफ्ट को खरीदने को लेकर यह देश इंटरेस्टेड नहीं है, बल्कि अन्य एयरक्राफ्टों को खरीदना चाहता है। मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक भारत के द्वारा बोत्सवाना के सामने साल 2023 में ही अपने Tejas मार्क वन ए एयरक्राफ्टों का ऑफ़र रखा गया था और बेसिकली बोत्सवाना को लाइट वेट कैटेगरी के फाइटर एयरक्राफ्टों को खरीदना चाहता है और इसी को देखते हुए ही एरो इंडिया 2023 एग्जीबिशन के दरमियान केवल मात्र एयरक्राफ्टों का ऑफ़र ही नहीं रखा गया, बल्कि रिपोर्ट के मुताबिक बोत्सवाना डिफेंस फोर्स और हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के बीच में इन एयरक्राफ्टों के एक्सपोर्ट को लेकर एक तरीके से नेगोशिएशन भी शुरू हो गया था। अब दोस्तों बोत्सवाना डिफेंस फोर्स असल में अपने बेड़े से करीब करीब पांच सी ए फाइव ए और तीन सी ए फाइव डी एयरक्राफ्टों के साथ साथ कुछ ट्रेनर एयरक्राफ्टों को भी रिप्लेस करना चाहता है। और इसके लिए बोत्सवाना डिफेंस फोर्स को असल में हल्के वज़न के और कॉस्ट एफिशिएंट एयरक्राफ्टों का ज़रूरत था। हालाँकि अब तक बोत्सवाना एयरफोर्स के तरफ़ से अपने एयरक्राफ्टों का चुनाव नहीं किया गया है, पर रिपोर्टों के मुताबिक उनके सामने साउथ कोरिया के एफ़ ए फिफ्टी जैसे एयरक्राफ्ट और स्वीडन के जेएस थर्टी नाइन ग्राइफिन जैसे एयरक्राफ्टों का भी ऑप्शन है। हालाँकि इससे पहले भी इन एयरक्राफ्टों का ऑफ़र बोत्सवाना के डिफेंस फोर्स के सामने रखा गया था, लेकिन तब भी ये जो एक्विजिशन था, ये Fail हुआ था। दूसरी तरफ़ दोस्तों, अगर नाइजीरिया को देखा जाए तो रिपोर्ट के मुताबिक नाइजीरियन एयरफोर्स अपने बेड़े के पुराने 24 M B three three nine light attack एयरक्राफ्टों को रिप्लेस करना चाहता है। और रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि नाइजीरिया के तरफ़ से अब इन एयरक्राफ्टों के रिप्लेसमेंट के रूप में एम थ्री फोर सिक्स एयरक्राफ्टों को चुना जा चुका है, जो कि लियोनार्डो कंपनी के द्वारा निर्माण किया जाता है। और दोस्तों, ये एयरक्राफ्ट केवल एक ट्रेनर एयरक्राफ्ट नहीं, बल्कि लाइट अटैक एयरक्राफ्ट के रूप में भी इस्तेमाल हो सकता है। हालाँकि नाइजीरिया के सामने भारत के द्वारा Tejas एयरक्राफ्टों को लेकर कई बार ऑफ़र रखा गया और लंबे समय तक नाइजीरिया के वरिष्ठ अधिकारियों के साथ हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड का बातचीत भी चला, लेकिन आखिरकार Tejas एयरक्राफ्टों को लेकर नाइजीरिया के तरफ़ से कोई भी डिसीज़न नहीं लिया गया।
अब दोस्तों, नाइजीरिया के एक्सपोर्ट को लेके तो कई जगहों में ये भी दावा किया जा रहा है कि असल में डिप्लोमेटिक हर्डल्स के वजह से या फिर कहे तो डिप्लोमेसी का जो ढीलापन है उसी के वजह से भारत को यहाँ पे सफलता नहीं मिला। तो वहीं पे आप लोगों को ये भी बता दूं कि बोत्सवाना को लेके संभावनाएं अभी तक समाप्त नहीं हुआ है, पर ज्यादातर खबरों में दावा किया जा रहा है कि शायद बोत्सवाना के द्वारा भी Tejas मार्क वन ए एयरक्राफ्टों को ना खरीदा जाए। अब दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों को ये भी जान के रखना चाहिए कि Tejas मार्क वन ए एयरक्राफ्टों को लेके भारत के डोमेस्टिक मार्केट के अंदर काफी अधिक इंटरेस्ट है और ऑलरेडी 123 ऐसे एयरक्राफ्टों का ऑर्डर के बाद और 97 एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर इंडियन एयरफोर्स की तरफ से तैयारी किया जा रहा है। पर एक्सपोर्ट मार्केट में अब तक इन एयरक्राफ्टों को लेकर भारत को एक भी सफलता नहीं मिला, जो कि भारत के हथियारों के एक्सपोर्ट के ऊपर एक बहुत बड़ा डेंट हो सकता है, क्योंकि Tejas एयरक्राफ्टों को मेक इन इंडिया के एक फ्लैग कैरियर के रूप में देखा जा रहा है और Tejas एयरक्राफ्टों को एक्सपोर्ट करने को लेकर अगर भारत को सफलता मिलता है तो नो डाउट इससे आने वाले समय में भारत के डिफेंस एक्सपोर्ट में काफी बढ़ोतरी होगा। हालांकि दोस्तों, खाली इतना ही नहीं बल्कि भारत के द्वारा इन एयरक्राफ्टों का ऑफर मलेशिया के सामने भी किया गया था और मलेशिया के द्वारा Tejas एयरक्राफ्टों को पहला पसंद बताने के बावजूद भी साउथ कोरिया से एफ ए फिफ्टी एयरक्राफ्टों को खरीदा गया। जबकि इसके अलावा रिपोर्ट के मुताबिक इन एयरक्राफ्टों का ऑफर अर्जेंटीना और इजिप्ट के सामने भी रखा गया है। हालांकि इजिप्ट के तरफ से अब तक अपने एयरक्राफ्टों का चुनाव नहीं किया गया, पर अर्जेंटीना के द्वारा एफ सिक्सटीन एयरक्राफ्टों का चुनाव किया गया है। हालांकि इजिप्ट के सामने एफ ए फिफ्टी और जे एस थर्टी नाइन ग्राइफिन जैसे एयरक्राफ्टों का भी ऑफर है और इन एयरक्राफ्टों का एक लॉन्ग ऑपरेशनल हिस्ट्री होने के कारण Tejas एयरक्राफ्टों से इन एयरक्राफ्टों को अधिक बेनिफिट मिल रहा है। जबकि वहीं पे कुछ रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि फिलीपींस के सामने भी भारत के द्वारा अपने Tejas एयरक्राफ्टों का प्रस्ताव तो रखा गया है, लेकिन फिलीपींस के तरफ से भी Tejas एयरक्राफ्टों के ऊपर इंटरेस्ट ना दिखा के अन्य एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर तैयारी किया जा रहा है। अब कुल मिला के आप कह सकते हैं कि भारत के सामने Tejas एयरक्राफ्ट बेचने को लेकर कई सारे ऑप्शन था, लेकिन Tejas एयरक्राफ्टों को उतने बड़े मात्रा में इंडियन एयरफोर्स में शामिल नहीं किया गया है, जो कि Tejas एयरक्राफ्टों का सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट है। और दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों के मार्क वन ए वेरिएंटों का तो अभी भी डिलीवरी तक शुरू नहीं हो सका। अब ऑलरेडी Tejas एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट में काफी लंबा डिले हो चुका है और अब डिलीवरी में डिले इन एयरक्राफ्टों के लिए केवल घातक ही साबित नहीं हो रहा है, बल्कि एक्सपोर्ट मार्केट में भी इन एयरक्राफ्टों को कमजोर बना रहा है। जबकि दूसरी तरफ Tejas मार्क टू एयरक्राफ्टों को लेकर भी जिस तरीके से काम किया जा रहा है, अगर उसमें तेज रफ्तारी नहीं आता है तो एक्सपोर्ट मार्केट में Tejas मार्क टू एयरक्राफ्टों को लेकर भी भारत को इसी तरीके के रिजल्ट का सामना करना पड़ सकता है। अब दोस्तों, एक तरफ जहां पे Tejas एयरक्राफ्टों को लेके भारत के सामने इतने बड़े बड़े चुनौती है और केवल खराब खबर ही सुनने को मिल रहा है, तो वहीं पे दूसरी तरफ रशिया के द्वारा भारत के सामने हाल ही में ही ग्लोबल मार्केट को लेकर एक बड़ा ऑफर रखा गया। बेसिकली रशिया चाहता है कि ग्लोबल मार्केट के लिए भारत और रशिया जॉइंटली सुखोई थर्टी एयरक्राफ्टों का प्रोडक्शन करे। तो दोस्तों, मीडिया रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी और रशिया के प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन के बीच में हाल ही में जो मीटिंग हुआ है, असल में उस दरमियान केवल मात्र दोनों देशों के डिफेंस कोऑपरेशन को ही एनहेंस करने को लेकर बातचीत नहीं हुआ है, बल्कि दोनों देशों के बीच में और भी कई तरीके के हथियारों को तैयार करने को लेकर भी बातचीत हुआ है। और रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि रशिया के तरफ से हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के सामने एक्सपोर्ट मार्केट के लिए फिर से नासिक स्थित प्लांट में सुखोई थर्टी एयरक्राफ्टों को असेंबल करने को लेकर भी बातों को रखा गया। अब दोस्तों, सुखोई थर्टी एयरक्राफ्टों को केवल मात्र रशिया और भारत के द्वारा ही इस्तेमाल नहीं किया जा रहा है, बल्कि इन एयरक्राफ्टों के कई सारे वेरिएंटों का उपयोग अफ्रीकाई देशों से शुरू करके एशिया के कई सारे देश और इवन लैटिन अमेरिका के देशों के द्वारा भी इस्तेमाल किया जा रहा है। और दोस्तों, ये हैवी वेट के मल्टी रोल एक ऐसा एयरक्राफ्ट है जो कि कैपेबिलिटी में काफी आगे है और इसी वजह से अभी भी इन एयरक्राफ्टों का जो एक्सपोर्ट मार्केट में डिमांड है वो काफी हाई है। अब इंडियन एयरफोर्स को ही अगर देखा जाए तो इंडियन एयरफोर्स के पास 260 से भी अधिक सुखोई थर्टी एमकेआई एयरक्राफ्ट जहाँ पे ऑपरेशनल है, तो वहीं पे करीबन और 12 ऐसे एयरक्राफ्टों को खरीदा जा रहा है ताकि इंडियन एयरफोर्स के बेड़े को दो सौ बहत्तर के संख्या तक रखा जा सके। और इन 12 एयरक्राफ्टों का भी निर्माण नासिक स्थित इसी प्लांट में ही किया जाएगा। हालांकि इंडियन एयरफोर्स के सुखोई थर्टी एमकेआई एयरक्राफ्टों का निर्माण भी नासिक स्थित इसी प्लांट में ही किया गया है। अब दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों को ये भी बता दूं कि ये सभी खबर असल में एक तरीके का स्पेकुलेशन ही है और फिलहाल ऑफिशियली इसके बारे में कोई कंफर्मेशन नहीं आया है कि सुखोई थर्टी एमकेआई एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन के लिए भारत और रशिया के द्वारा कोई ज्वाइंट वेंचर किया जाएगा। पर आप लोगों को ये भी बता दूं कि पिछले कुछ सालों के अंदर रशिया के द्वारा सुखोई थर्टी एयरक्राफ्टों को काफी अधिक अपग्रेड किया गया है और अब इनका उपयोग सुखोई थर्टी एस एम के तरह जहां पे किया जा रहा है, तो वहीं पे भारत सुखोई थर्टी एयरक्राफ्टों के एमकेआई वेरिएंटों का उपयोग कर रहा है जो कि इंडिया स्पेसिफिक वेरिएंट है। दूसरी तरफ भारत की तरफ से अपने खुद के बलबूते पे सुखोई थर्टी एमकेआई एयरक्राफ्टों को अपग्रेड भी किया जाएगा ताकि इसे सुपर सुखोई स्टैंडर्ड में इंडिया आने वाले सालों में इस्तेमाल कर सके। और कुछ रिपोर्टों के मुताबिक सुखोई थर्टी एमकेआई एयरक्राफ्ट फिलहाल 49% इंडिजीनियस कंपोनेंटों से जहां पे लैस है, तो वहीं पे आने वाले समय में सुपर सुखोई स्टैंडर्ड में अपग्रेड होने के बाद कम से कम इसमें 80 परसेंट तक इंडिजीनियस कंपोनेंट हो सकता है। ऐसे में काफी अधिक संभावना है कि अगर रशिया भारत के साथ ज्वाइंट वेंचर में इन एयरक्राफ्टों को तैयार करता है, खास करके एक्सपोर्ट मार्केट के लिए, तो नो डाउट रशिया को एयरक्राफ्टों के स्पेयर पार्ट सप्लाई और सप्लाई चेन को लेकर चिंता करने का जरूरत नहीं होगा। दूसरी तरफ आप लोगों को ये भी पता होगा कि रशिया और यूक्रेन के लड़ाई के वजह से कई सारे वेस्टर्न देशों के द्वारा रशिया के ऊपर प्रतिबंध लगाया गया है, जिन कारणों की वजह से रशिया खुल के अपने हथियारों को एक्सपोर्ट नहीं कर पा रहा है। फिलहाल कुछ गिने चुने ही ऐसे देश है जो कि संपूर्ण रूप से रशिया के खेमे में है, वही देश रशिया से हथियारों को खरीद रहा है, जिससे कि रशिया के हथियारों के एक्सपोर्ट के मार्केट के ऊपर काफी असर तो पड़ रहा है। साथ ही साथ जिन देशों के द्वारा रशियन हथियारों को ट्रेडिशनली लंबे समय से इस्तेमाल किया जा रहा था, वो देश भी मेंटेनेंस के लिए रशिया से स्पेयर पार्ट्स को हासिल नहीं कर पा रहा है। ऐसे में दोस्तों, इन देशों को भी नुकसान हो रहा है और धीरे धीरे करके ये रशिया के हथियारों से भी अपने आप को दूर कर रहा है। पर ज्वाइंट वेंचर में अगर रशिया अपने हथियारों को भारत में निर्माण करता है तो नो डाउट एक्सपोर्ट को लेकर जो रेस्ट्रिक्शन है या फिर कहे तो वेस्टर्न देशों का जो प्रेशर है वो झेलना नहीं पड़ेगा और जिन देशों के द्वारा रशियन हथियारों को ट्रेडिशनली इस्तेमाल किया जाता था वो अब भारत से रशियन हथियारों को परचेज कर पाएगा।
और शायद इसी वजह से रशिया कई तरीके के हथियारों के मेंटेनेंस को लेकर जहां पे भारत के साथ बातचीत कर रहा है ताकि भारत के द्वारा मेंटेनेंस सप्लाई किया जा सके, तो वहीं पे सुखोई थर्टी जैसे एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन को लेकर भी शायद इसी वजह से ही तैयारी किया जा रहा है। दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि अगर रशिया और भारत के बीच में सुखोई थर्टी एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन के लिए कोई ज्वाइंट वेंचर बनता है तो क्या ये ब्रह्मोस मिसाइलों के जैसे इतने सफल ज्वाइंट वेंचर बन सकेगा या नहीं? कमेंट करके अपनी राय अवश्य दीजिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।